Hi guys welcome to Plastic SurgeonVlog. Pilonidal sinus के बारे में थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन मतलब बताऊंगा आपको, कैसे होता है, क्या होता है, और पेशेंट की एक जो उसने जिस फेज से निकला है वो, और फिर बाद में पूरा ठीक हो गया वो बताता हूँ आपको। अच्छा, ये पेशेंट की अगर आपको सर्जरी के वीडियो देखने हैं तो मैंने Instagram पे डाले हुए हैं पूरा समझाते हुए, तो मैं यहाँ पर वो रिपीट नहीं करूँगा, यहाँ पे सिर्फ उसकी क्लिप दिखाऊंगा स्टार्टिंग में कैसा था क्या था। तो पेशेंट ने एज यूजुअल जो सारे पेशेंट होते हैं यूट्यूब के वीडियो देख के मुझसे कॉन्टेक्ट करा, मैंने उनको नंबर शेयर करा और नंबर शेयर करने के बाद में हम लोगों का डिस्कशन हुआ कि ये क्या होता है। पेशेंट पंजाब से थे, तो अभी देखो कैसा होता है ना कि पहली बार कोई भी किसी के डॉक्टर का नंबर लेता है तो इतनी दूर से सिर्फ वो अपनी सर्जरी कराने नहीं आता है। और ये चीज़ हमको भी लग पता होता है कि पेशेंट के लिए बहुत बड़ा डिसीजन होता है अपना सर्जरी कराने के लिए इतनी दूर आना। वो पंजाब में एकदम, पंजाब में भी एकदम नॉर्थ पंजाब से थे और वो उनको कोटा आना था सर्जरी के लिए। तो पेशेंट ने आ, मैंने उनको एक, एक मेरे पुराने पेशेंट जिनका सर्जरी हो गया था उनका उनका नंबर दिया। जिस पेशेंट का नंबर दिया ना उस पेशेंट का क्या हुआ था कि उसने दो बार सर्जरी कहीं बाहर कराया था एक बड़े मेडिकल कॉलेज में, और उसका दोनों बार सक्सेसफुल नहीं हुआ था। वो थर्ड टाइम मेरे पास आया था और उसका बढ़िया हो गया। वो वीडियो भी है यहाँ पे देखो आप। तो पेशेंट ने उससे बात करी एंड he satisfy. तो उसने बोला सर मैं घर वाले बोल रहे हैं कि इतनी दूर कैसे जाओगे, ये वो ये वो, तो हम लोग यहीं पे करवा लें। मैंने कहा बिल्कुल आप यहीं, आप जहाँ रहते हैं वहीं पे करवा लीजिए। मुझसे एक बार बात हो गई, इसका मतलब ये नहीं होता कि आपको मेरे पास ही आना है, राइट। बिल्कुल जब आप कंफर्टेबल हैं तो आप वहीं कराइए। तो पेशेंट ने इतनी बात कर ली, फिर एक दिन बाद फ़ोन करा कि सर हमने टिकट करा लिया, हम लोग कोटा आ रहे हैं। वो लोग सर्जरी उन्होंने आए कोटा। जब मैंने चेक करा उनका तो देखेंगे पीछे तो जो साइनस वाली जगह थी, पिलोनिडल साइनस जहाँ पर होता है, वहाँ पर उनको पस निकलता था वहाँ से और बैठने में पेन होता था। पेशेंट ने बोला मुझे कि सर ट्रेन के अंदर भी काफ़ी पेन हो रहा था और घर से जब हम लोग निकल रहे थे उस टाइम पे तो ये फूट भी गया था, तो इसमें से काफ़ी पस निकल गया और पस निकलने की वजह से जो प्रेशर था वहाँ पर वो कम हो गया, तो थोड़ा पेन कम हुआ है लेकिन अभी भी अनकंफर्टेबल है। मैंने चेक करा उनको, चेक करने के बाद में मैंने उनको बताया कि देखो सर्जरी के टाइम पे हम लोग सर्जरी में ये जो जितना भी साइनस वाला पार्ट है ये पूरा निकाल देते हैं और उसको इमीडिएटली फ्लैप सर्जरी करके इसको कवर कर देते हैं। तो वही करा, तो ये निकाल दिया, निकालने के बाद में ये फ्लैप सर्जरी करके फ्लैप करके लगा दिया। अभी तीसरे या चौथे दिन I think, अभी तो मुझे पता नहीं है कि पेशेंट को डेढ़ दो महीने से ऊपर हो गया है और मैं वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि मेरे, मेरे को टाइम ही नहीं मिल रहा था वीडियो बनाने के लिए। अभी टाइम मिल रहा है तो अभी मैं इस मंथ में आपको बहुत सारे वीडियो देने वाला हूँ। तो पेशेंट को आ, आ, दूसरे तीस, तीसरे चौथे दिन I think वो घर चले गए अपने ट्रेन के अंदर और I think next ten days भी उनके बहुत अच्छे निकले। फिर उन्होंने मुझे बताया कि सर वहाँ से हल्का सा पानी या डिस्चार्ज जैसा आ रहा है। मैंने उनको बताया कहाँ पर, तो हम लोग तो देखा, तो मैंने कहा आप एक काम करो, अपने पास की कोई सर्जन है या सर्जन या प्लास्टिक सर्जन को दिखा के एक बार मेरे को बताओ वो क्या बोलते हैं। तो उन्होंने बोला कि सर मैंने दिखाया, तो उन्होंने बोला कि उस पार्ट में टाको में या कुछ जगह इन्फेक्शन है, क्या करना चाहिए। उन्होंने बोला है कि गर्म पानी में बैठो, गोली खाओ। मैंने कहा आप टेंशन मत लो, कुछ मत करो, आप जस्ट बीटाडीन का जो सोल्यूशन होता है उसको यूज़ करो वहाँ पे क्लीन करने के लिए। अभी पेशेंट की जो वाइफ थी वो बहुत ही, जिसको बोलते हैं हिंदी में एक समझदार लेडी थी, तो वो सर्जरी से पहले भी देखा करता था मैं कि वो किस तरह से पूरी चीज़ को सुनते थे ढंग से, फिर सर्जरी के बाद भी सारे इंस्ट्रक्शन को वो पूरी तरह सुनते थे। तो सब पता पता पड़ जाता है आपको एज ए डॉक्टर पता पड़ जाता है कि कौन से पेशेंट के रिलेटिव्स जो हैं वो थोड़ा अगर कुछ होता है तो वो केयर करने वाले होते हैं। तो उनकी वाइफ ना बहुत केयरिंग थी इस चीज़ के लिए। तो वो बीटाडीन का सीरिंज करके डालती थी और मेरे को वीडियो भेजती थी कि सर ये सही तरीका है। तो मैंने उनको बोला, नहीं, तरीका और सुधारो, ये ऐसा तरीका है। तो थर्ड फोर्थ टाइम में उनको एकदम परफेक्ट तरीका आ गया कि कैसे वॉश करना है। उन्होंने वॉश करा और वॉश करने के बाद उनका क्लियर क्लियर हो गया, उनको इन्फेक्शन वगैरह कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करा। और उन्होंने अभी थोड़े दिन पहले मैंने उनको, थोड़े दिन तो क्या हो गया हाँ पंद्रह दिन हो गए होंगे, मैंने उनको मैसेज करा। मैंने कहा, भाई सब बहुत दिन से मैसेज नहीं है एवरीथिंग is all right तो उन्होंने बोला हाँ सर, अभी ठीक है। उन्होंने मेरे को वीडियो भेजा और पूछा कि सर मैं अभी लॉन्ग आवर की ड्राइविंग वगैरह कर सकता हूँ? मैंने कहा बिल्कुल कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। अभी जो आप लोग क्वेश्चन होते हैं वो होते हैं कि सर लेज़र सर्जरी ज़्यादा अच्छी है या फ्लैप सर्जरी ज़्यादा अच्छी है, या फिर जो कुछ लोग करते हैं कि इसको खुला छोड़ देते हैं और बोलते हैं कि अपने आप भर जाएगा, वो ज़्यादा अच्छी है। तो यार देखो, मैं यहाँ पर ये नहीं बैठा हूँ तीन तीन चीज़ों में कि सबसे अच्छी कौन सी है वो कर, वो बताने वाला, वो मैं कोई नहीं होता हूँ। आपको आपके डॉक्टर से जिससे भी आप ट्रस्ट करते हैं या जिससे सर्जरी करवाने जा रहे हैं उनसे आपको बैठ के डिस्कस करना होगा। जैसे मेरे पास भी जो पेशेंट्स आते हैं तो वो मुझसे तीनों क्वेश्चन पूछते हैं कि सर तीनों में से कौन सा बेटर होगा। तो मेरा ओपिनियन ये होता है कि मैं फ्लैप सर्जरी करूँगा ज़्यादा। वो बोलते हैं सर खुला क्यों नहीं छोड़ेंगे, तो मैं बोलता हूँ खुला छोड़ेंगे तो वो तीन चार पाँच महीने तक आपको पट्टी करती रहनी पड़ेगी, धीरे धीरे जख्म भरेगा। और कई बार तो ऐसा होता है कि वो जख्म भरता भी नहीं है। एक पेशेंट जिनका पहले दो बार सर्जरी हो चुका था किसी दूसरे हॉस्पिटल में, उन्होंने मुझसे सर्जरी कराया था, उनका भी यही था कि उनका किसी ने खुला पहले वाले सर्जन ने दो बार खुला छोड़ दिया और वो प्रॉब्लम होता रहा। तो इसलिए मैं खुला नहीं छोड़ता हूँ। दूसरा बात सर लेज़र क्यों नहीं करते हो? तो देखो यार लेज़र से कुछ सर्जन ऐसा बोलते हैं कि हम तो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट दे देंगे लेज़र से, तो मैं बोलूँगा आप उनसे बात कर लो। मेरे को पर्सनली लगता है कि लेज़र को अभी भी और ज़्यादा टेक्निकली एडवांस होना पड़ेगा पाइलोनिडल साइनस को कंप्लीट क्योर करने के लिए। तो और आप फिर भी आप बोल आप बोलते हैं कि सर हमारे सर्जन ने बोला है कि लेज़र से एकदम मैं साफ़ कर दूँ, तो उनको बोलो ठीक है सर हम लोग लेज़र करवा लेंगे, और आप लेज़र करवा लीजिए, राइट। क्या है ये तो मेरा ओपिनियन है कि फ्लैप सर्जरी इज़ बेस्ट, ऐसा मुझको लगता है, और मेरे पेशेंट में भी अच्छा रिजल्ट होता है। लेज़र सर्जरी के बारे में कुछ नहीं बोलूँगा कि बहुत से लोग फिर वो बोलते हैं लेज़र को ऐसा क्यों बोलते हो, वैसा क्यों बोलते हो, और ये तो टेक्निक आ रही है, तो भाई आ रही है, अभी और ज़्यादा मॉडिफिकेशन चाहिए। So that is all. So ये चीज़ थी। अब आगे भी है ना हम लोग इस मंथ में बहुत सारे वीडियोस देखने वाले हैं, आपको मिलते रहेंगे। Thanks for watching, nice day, bye bye.